किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी Teachmint ऐप के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर, गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास Teachmint के यूनिक फीचर्स के साथ।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आप सभी का जोरदार स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, पीसीएस का जो प्री एग्जाम होना है ये बहुत जल्द हो जाएगा, जनवरी फरवरी में जहाँ तक है दोस्तों हो जाएगा। इस पर मैंने पूरा जो इसका सिलेबस है और कैसे इसकी जो रणनीति है इसे पास करने की, उस पर मैंने पूरा वीडियो बनाया है। आशा है आपने देख लिया होगा और जिसने भी नहीं देखा होगा इस वीडियो के एंड में उसका लिंक आ जाएगा, जरूर देख लेना, ठीक है दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे दोस्तों जो इसका पिछला पेपर आया था दो हज़ार सोलह में, क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ कि पीसीएस को हवा नहीं बनाना है, मेहनत ज़रूर करनी है लेकिन इसे पास करके रहना है और ये कोई हवा नहीं है, आप कर सकते हो। तो आज इसको हम पूरा सॉल्व करेंगे और देखते हैं, आप खुद देख लोगे कि पीसीएस का पेपर कैसा आता है, क्या ये सच में इतना ही टफ है या ये इजी है या मॉडरेट है, कैसा है। तो जल्दी से देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है कि जेम्स एंड्रू रैमजे भारत के किस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था। तो ये किसका है, जल्दी से सोचिए। तो ये दोस्तों मैं बताता हूँ, ये लॉर्ड डलहौजी, जो लॉर्ड डलहौजी थे ना, उनका नाम था जेम्स एंड्रू रैमजे, इनका वास्तविक नाम था। सेकेंड क्वेश्चन में चलते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था दोस्तों। तो उसका गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था, कैनिंग, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आता है कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना कब हुई, कब हुई थी दोस्तों? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ठीक है। चौथे क्वेश्चन में चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन काकोरी कांड से संबंधित नहीं है। तो देखो राम प्रसाद बिस्मिल है, राजेंद्र लाहिड़ी है, अशफाक उल्ला खां है, सूरसेन नहीं है, सूरसेन नहीं है। चाहिए ये चटगांव जो कांड हुआ था उससे संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन उत्तराखंड की प्राचीन प्रजाति नहीं है, उत्तराखंड की प्राचीन प्रजाति नहीं है पूछा है यहाँ पे। तो ये गारो खासी जयंतिया जो ये होती है ना मेघालय की, ये वाली प्रजाति नहीं है, और सब प्रजातियाँ इसमें हैं दोस्तों, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था, कब हुआ था खुड़बुड़ा का युद्ध? अठारह सौ चार में हुआ था, जिसमें कौन मारे गए थे? प्रद्युम्न शाह मारे गए थे। अगला क्वेश्चन आता है नाइनटीन फोर्टी सिक्स में पर्वतीय क्षेत्र के लिए अलग प्रशासनिक भाग बनाने की मांग किसने की? तो ये किसने की थी? बद्रीदत्त पांडे जी ने की थी। अगला क्वेश्चन है संगौली की संधि कब हुई थी? कब हुई थी दोस्तों? अठारह सौ पंद्रह में हुई थी। अगला क्वेश्चन है चमोली के रैणी गांव में किसके नेतृत्व में वन कटाई के विरोध में आंदोलन चलाया गया? किसके उसमें? गौरा देवी के उसमें चलाया गया था।
दसवां क्वेश्चन आता है, परमार वंश का संस्थापक कौन था? कौन था? कनकपाल था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा प्राचीन वलित पर्वत नहीं है? तो कौन सा है जल्दी से बताइए। इसमें एंडीज नहीं है, ठीक है, जो अरावली है, यूराल है, एल्पेसियन है, ये सभी प्राचीन वलित पर्वत हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि निम्न में से कौन एक मूल स्थल रूप है? मूल स्थल रूप के बारे में पूछा है, तो इसमें कौन सा है दोस्तों जल्दी से सोचिए। इसमें ट्वेल्व का ए है, ज्वालामुखी शंकु। जो ज्वालामुखी शंकु होता है वो मूल स्थल रूप है, ठीक है दोस्तों। और जो भी पहली बार चैनल पे होंगे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि वैकेंसी से रिलेटेड सबसे ऑथेंटिक जानकारी इसी चैनल के द्वारा दी जाती है। बाकी हम यहाँ पे अब क्योंकि एग्जाम आ रहा है पीसीएस का, तो ऐसे ही स्टडी मैटर यहाँ पे लाते रहेंगे, टॉपिक भी इस पे पढ़ाते रहेंगे, तो आप जुड़ जाइएगा चैनल से, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों कि सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है, सबसे ज़्यादा तटीय अपरदन किससे होता है दोस्तों? तो लहरों से होता है, लहरों से, ठीक है। सर्वाधिक तटीय में लहरों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आता है कि वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? देखो वायुमंडल में कितनी परतें होती हैं और उसमें सबसे जो निचली परत है वो कौन सी है? तो इसकी शोभ मंडल, ठीक है, शोभ मंडल इसकी सबसे निचली परत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि पृथ्वी की भूमध्य रेखी परिधि है लगभग, तो यहाँ पे पृथ्वी की भूमध्य रेखी परिधि पूछी है, ज्योग्राफी का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है बी, चालीस हजार किलोमीटर पृथ्वी की भूमध्य रेखी परिधि है दोस्तों। अगला क्वेश्चन में आते हैं कि निम्न महासागरीय धाराओं में से कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? प्रशांत महासागर की पूछिए कि कौन सी उससे संबंधित नहीं है। जो एक कनारी धारा है ना, ये प्रशांत महासागर की नहीं है दोस्तों, ये अटलांटिक की है, ठीक है। बाकी क्यूरोसिबो हो गई, कैलिफोर्निया हो गई, हम्बोल्ट हो गई, ये सब प्रशांत महासागर की है, कनारी नहीं है, कनारी अटलांटिक की है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन है कि साप्टा दक्षिण एशियाई वरीयता व्यापार समझौता, ठीक है, साप्टा के बारे में पूछा है, तो ये साप्टा का गठन किस वर्ष हुआ था? जल्दी से सोचो इसका गठन कब हुआ था। और क्या होता है ना दोस्तों, हर जो भी एग्जाम होता है उसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो नए नए क्वेश्चन आते हैं, तो ये उस समय का नया क्वेश्चन था, लोग बहुत सारे लोग गलत करके आए, लेकिन जिसने अच्छे से इसे पढ़ा था, व्यापार समझौता है, वो बिल्कुल राइट करके आया था और उन्नीस सौ तिरानबे इसका राइट आंसर है। इसके बाद अट्ठारहवां क्वेश्चन आता है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा एक समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है? समय की एक प्राकृतिक इकाई नहीं है, कौन सा है? मानक समय, ठीक है, मानक समय समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है, इसका राइट आंसर ये है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि बादल परिणाम है, बादल किसका परिणाम है? जल्दी से बताइए किसका परिणाम है? संघनन का परिणाम है, संघनन का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि कैसा पेपर आता है। देखो पेपर डीप जा रहा है, अंदर जा रहा है, और ख़ासकर जो हमारे उत्तराखंड का पीसीएस है, मैंने उस वीडियो में भी बताया है सिलेबस वाले में कि ये थोड़ा डीप पूछते हैं, तो आप डीप पढ़ना, ठीक है। अभी टाइम है, डीप जाके पढ़ो। ये ऊपर ऊपर का कम पूछते हैं, डीप बहुत पूछते हैं, यहाँ पे आपको वर्क ज़्यादा करना पड़ता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पेपर बिल्कुल, आप देख रहे होगे कि हर टाइप के क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म गलत है। तो यहाँ पे देखो उत्तराखंड का क्वेश्चन पूछ लिया है, तो इसमें कौन सा जो युग्म है वो गलत है। तो इसमें ये बी वाला गलत है, देवरिया ताल टिहरी जो इसमें बताया है ये ऑप्शन गलत है, बाकी सही है। बेनीताल, चमोली, डोडीताल, उत्तरकाशी, बासुकी ताल, रुद्रप्रयाग ये सही है। अगला फिर उत्तराखंड का क्वेश्चन है, खतलिंग ग्लेशियर कहाँ स्थित है। खतलिंग ग्लेशियर कहाँ स्थित है दोस्तों, आराम से बताइए। इसमें पहला ऑप्शन है टिहरी गढ़वाल, टिहरी में है खतलिंग ग्लेशियर। उसके बाद अगला फिर उत्तराखंड से आता है पूर्वी धौली गंगा। पूर्वी धौली गंगा के बारे में पूछा है, सहायक नदी नहीं है। अलकनंदा, गोमती, काली या शारदा कौन सी है? काली, काली बिल्कुल नहीं हो सकती, तो इसकी जो है सहायक काली नहीं है। अगला क्वेश्चन देखें दोस्तों, तो उत्तराखंड राज्य के किस राष्ट्रीय पार्क को दो हज़ार सोलह में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया था? ये उस समय करेंट का था, ठीक है। तो इसमें किसको किया गया था? राजा जी को किया गया था, राजा जी को उसी समय किया गया था ये दो हज़ार सोलह में, तो राजा जी को। तो आप ये देखो, मैंने उस वीडियो में बिल्कुल यही बातें बताई हैं कि जो इसमें उत्तराखंड भी आएगी या जो नेशनल का भी जो भी आएगा, हिस्ट्री ज्योग्राफी जो भी आएगा वो करेंट से रिलेटेड आएगा। करेंट बहुत बड़ा गेम खेलेगा, करेंट बहुत पढ़ना, कम से कम दो साल की करेंट आप पढ़ के जाना इसमें। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, तो कलियासौड़ भूस्खलन क्षेत्र उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? कलियासौड़ के बारे में पूछा है, तो ये श्रीनगर और रुद्रप्रयाग के मध्य है। श्रीनगर और रुद्रप्रयाग, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है, श्रीनगर और रुद्रप्रयाग। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में किस वन्यजीव विहार समूह की स्थिति पश्चिम से पूर्व की ओर सही है? आराम से एक बार आप सोचो इसमें कौन सा सही है क्वेश्चन। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो ये सही है, सी वाला। केदारनाथ आता है पहले, फिर नंदा देवी, फिर बिनसर आता है और फिर अस्कोट आता है, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों छब्बीसवां क्वेश्चन। छब्बीसवां देखो हिस्ट्री से पूछ लिया है, तो छब्बीसवां में क्या है, ये बारी बिस्त रचना चाज दोआब, ये इनके दोआबों के बारे में पूछा है। इनका क्रम लगाना है, क्रम कौन सा है जल्दी से देखो कौन सा क्रम लगता है। इसमें ए वाला ऑप्शन ठीक है, ठीक है, जो ए वाला ऑप्शन है वो इसमें ठीक है। व्यास और सतलज के बीच में क्या है? बिस्त दोआब है दोस्तों। बारी दोआब किस में है? बारी दोआब है रावी और व्यास के मध्य में है। रचना दोआब की बात करें तो रचना और ये रावी और चिनाब के मध्य है, ठीक है। और जो चाज दोआब है ये चाज दोआब चिनाब और झेलम के मध्य है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाता है ए वाला ऑप्शन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, तो निम्नलिखित में से भारत में कौन जैव विविधता का एक संवेदनशील स्थल माना जाता है? संवेदनशील स्थल जैव विविधता का पूछा है, तो इसका सीधे से राइट आंसर है बी, पश्चिमी घाट दोस्तों। तो पश्चिमी घाट जैव विविधता का संवेदनशील स्थल है। अट्ठाईस आता है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन सा उत्तरी बंगाल सहित उत्तर पूर्वी भारत का उपयुक्त उपयुक्त वर्णन है? तो इसका आंसर कौन सा होगा दोस्तों? तो इसका डी ऑप्शन राइट है, शुष्क सर्दी सहित आर्द्र उपोष्ण जलवायु। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे आप देखते भी जाना कि आप कितने खुद से सॉल्व कर ले रहे हो, ठीक है, कितने आपको आ रहे हैं उसी हिसाब से आप लगाना। ये पुराना पेपर है और अब जो नया आएगा उसमें भी ऐसा नहीं होगा कि वो बिल्कुल ही बहुत ही ऊपर से होगा, क्वेश्चन यही होते हैं, आप बेसिक पढ़ो, बेसिक ही आता है। तो अगला क्वेश्चन है देखो कि सूची को सुमेलित करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है दोस्तों वो बी है, बी, ठीक है, जो ब्रह्मागिरी पहाड़ी है, ब्रह्मागिरी पहाड़ी का कावेरी में, ठीक है, ये ठीक है इसका आंसर। दूसरे का बेरीनाग सोता झेलम, ये झरना। महाबलेश्वर की अगर बात करें तो कृष्णा नदी में, ठीक है। और छोटा नागपुर का पठार स्वर्ण रेखा, स्वर्ण रेखा नदी छोटा नागपुर के पहाड़ से इसका उद्गम होता है। तो ये उद्गम पूछ लिए, नदियां पूछता है। इससे आप ये देखो ये किस तरफ जा रहा है और जिस तरफ ये जाता है ना उसी तरफ आपको पढ़ना है। अगला क्वेश्चन देखें दोस्तों, यहाँ पर जो तीसवां क्वेश्चन आता है कि प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? कौन सी है सबसे लंबी नदी? गोदावरी नदी है सीधे से, ठीक है। जो ये गोदावरी नदी है ये बूढ़ी गंगा भी इसे कहते हैं और ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार प्रतिशत वाला राज्य है। सर्वाधिक सिंचाई विस्तार कहाँ है? पंजाब में है दोस्तों ये, ठीक है। भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही है, कौन सी है जो दूरसंचार श्रृंखला है जो संचार में उपयोग में लाई जा रही है दोस्तों? इनसेट, ठीक है, इसका जो आंसर है वो इनसेट है, इनसेट। अगला क्वेश्चन देखें दोस्तों, तो यहाँ पे है दक्षिण गंगोत्री क्या है? क्या है दक्षिण गंगोत्री? जो अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र है ना, वो दक्षिण गंगोत्री है। अगला क्वेश्चन आता है, तमिलनाडु का समुद्र तट कहलाता है। क्या कहलाता है तमिलनाडु का समुद्र तट? बताओ दोस्तों जल्दी से। तो तमिलनाडु का जो समुद्र तट है बहुत आसान है, सबको पता होगा, कोरोमंडल तट कहलाता है, ठीक है। कौन सा राज्य समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? इसमें राज्यों का समूह पूछ लिया था कि कौन कौन से राज्य हैं जो इससे जल प्राप्त करते हैं, तो इसका आंसर है सी, ठीक है दोस्तों। जो सी ये पंजाब, जो हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान भाखड़ा नांगल बांध से जल प्राप्त करते हैं और इन सभी की भूमि है इसमें। ये जो भाखड़ा नांगल बांध है इसमें इनका तीनों का भाग जुड़ा हुआ है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। देखो पॉलिटी से पूछ लिया, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री को नियुक्त किया जाता है? मुख्यमंत्री को, ये क्वेश्चन है बहुत ईजी लेकिन एक कई बार आ चुका है, ये आई ए एस में भी पूछा जा चुका है और यू पी पी सी एस में, हमारे पी सी एस में तो पूछा ही जा चुका है। तो ये एक सौ चौंसठ है इसका आर्टिकल, ठीक है। वैसे इसको पढ़ के रखना क्योंकि ये बहुत बार आता है क्वेश्चन, चाहे सरल है लेकिन आता बहुत बार है और लोग इसे गलत कर देते हैं, कभी एक सौ पैंसठ कर देते हैं, कभी एक सौ तिरसठ कर देते हैं, तो एक सौ चौंसठ इसका राइट है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड से लोकसभा के कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं? तो कितने होते हैं? पाँच होते हैं, पाँच, ये तो राइट आंसर है। उत्तराखंड की विधानसभा दो हज़ार सोलह में मनोनीत सदस्य कितने हैं? तो ये मनोनीत सदस्य के बारे में पूछ रहा है यहाँ पर, तो मनोनीत कितना है? एक ही तो होता है ना यहाँ पे, तो जो एंग्लो इंडियन होता है तो एक सदस्य है। लाल बहादुर शास्त्री प्रशासनिक अकादमी स्थित है, कहाँ है दोस्तों? ये मसूरी में है, नाइनटीन फिफ्टी एट में ये बनी है। उसके बाद अगले क्वेश्चन में आते हैं दोस्तों हम, तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष एन पी नवानी थे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड की महिला राज्यपाल कौन थी? उत्तराखंड की महिला राज्यपाल कौन थी दोस्तों, यहाँ पर ये पूछा है, तो ये मार्गरेट अल्वा थी, ठीक है, मार्गरेट अल्वा जी थी। अगले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, देखिए पॉलिटी से पूछ लिया, भारतीय संघवाद में विविधताओं में एकता को प्रोन्नत करने हेतु निम्नलिखित में से किन संस्थानों को आवश्यक माना गया है? ये सभी संस्थानों को माना गया है, ठीक है, जो ये सभी संस्थान हैं इन सभी संस्थान को माना है। अंतर्राज्यीय परिषद और राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग एवं क्षेत्रीय परिषद, एकल न्यायिक व्यवस्था एवं अखिल भारतीय सेवाएं, तो इन सभी को माना गया है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार जम्मू कश्मीर राज्य को एक विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है? किसके अनुसार दिया गया था? आर्टिकल तीन सौ सत्तर। ये अब पुराना क्वेश्चन हो चुका है, समय बदल चुका है, जम्मू कश्मीर अब यू टी बन चुका है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो संविधान के किस अनुच्छेदों के अनुसार ओ बी सी अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं? तो ये इसका आंसर होगा दोस्तों आर्टिकल पंद्रह का फोर और सोलह का फोर। आप इन आर्टिकलों को जो पंद्रह का फोर और सोलह का फोर है ना, ध्यान से पढ़ के जाना, इनसे बहुत क्वेश्चन निकलते हैं हमेशा। अगले क्वेश्चन में आते हैं कि भारतीय गणराज्य भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है? तो ये कौन सा है जल्दी से बताओ। इसका बी है, इक्कीस जो है वो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित है किसी भी व्यक्ति की। और अगला क्वेश्चन आता है कि संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पृथक अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया? अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग दोस्तों किस आर्टिकल में है? तो ये है थ्री थर्टी एट ए और थ्री थर्टी एट में, ठीक है। ये जनजाति आयोग है थ्री थर्टी एट ए में, और जो केवल जात अनुसूचित जाति आयोग है वो आर्टिकल थ्री थर्टी एट में है। अगला क्वेश्चन आता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रजातंत्रीकरण की मांग का संबंध मुख्यतया है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों, तो भारत में सार्क सम्मेलन सर्वप्रथम किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो किस वर्ष किया गया था बताइए? नाइनटीन एटी सिक्स में, ठीक है, नाइनटीन एटी सिक्स इसका राइट आंसर है, नाइनटीन एटी सिक्स में किया गया था। अभी भी याद रखना, ये क्वेश्चन फिर भी रिपीट हो सकता है। तो उन्नीस सौ सत्तानबे में अगला क्वेश्चन आता है, विश्व पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया था, कहाँ किया गया था? उन्नीस सौ सत्तानबे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन। तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्योटो में। जो क्योटो प्रोटोकॉल है ना, क्योटो प्रोटोकॉल वो उन्नीस सौ सत्तानबे में किया गया था।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, तो भारत में परमाणु सिद्धांत में सम्मिलित है। ठीक है, यहाँ पे पूछा है कि भारत में जो परमाणु सिद्धांत है, अगर आपने परमाणु सिद्धांत भारत का पढ़ा हो तो भारत का परमाणु सिद्धांत क्या है, तो इसके जो चारों ऑप्शन है ना, तो ये चारों ऑप्शन इसके राइट हैं। पहल ना करना, एक तरफा प्रतिबंध, न्यूनतम विश्वसनीय निवारण। ठीक है, तो ये इसके जो परमाणु सिद्धांत है ये इसके सभी संबंधित हैं। और जो भी साथी चैनल पर पहली बार होंगे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, इक्यावनवा क्वेश्चन, दो हज़ार एक में ब्रिक्स शब्द को किसने गढ़ा था? किसने गढ़ा था दोस्तों? जिम ओ नील ने। ठीक है, ये जो जिम ओ नील ये अर्थशास्त्री थे, इन्होंने ही सबसे पहली बार ब्रिक्स शब्द को गढ़ा था। तब इसमें चार देश थे, बाद में साउथ अफ्रीका जुड़ा दो हज़ार दस में, तो उसके बाद ये बन गया ब्रिक्स। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, किसके शासनकाल में भारत में उदारीकरण के प्रथम चरण को आरंभ किया गया था? तो किसके शासनकाल में किया गया था? तो ये थे पी वी नरसिम्हा राव। और ये कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था दोस्तों। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत ने उदारीकरण की जो नीति थी वो अपनाई थी। और अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष दो हज़ार सोलह में निम्न में से किसको राष्ट्रीय दल की मान्यता दी गई? तो ये करंट का उस समय का क्वेश्चन पूछा है, तो ये टी एम सी को दी गई थी उस समय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस विद्वान ने स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों की भारत की दलीय व्यवस्था का एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था के रूप में वर्णन किया है? तो वो कौन विद्वान है दोस्तों इसमें? तो वो है रजनी कोठारी। ठीक है, ये रजनी कोठारी जी थी, इन पे ये आंसर है इनका। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? तो इसमें है इसका राइट आंसर भारत का निर्वाचन आयोग। तो भारत का जो निर्वाचन आयोग है वही जो राजनीतिक दल हैं उनको मान्यता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस समिति या आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी? न्याय पंचायतों के गठन की बात हो रही है, तो ये थी अशोक मेहता समिति नाइनटीन सेवेंटी सेवन, और इसने अठहत्तर में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। ठीक है, तो ये थी बल अशोक मेहता समिति, इन्होंने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी। न्याय पंचायतों की बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, तो पंचायती राज व्यवस्था का निम्न में से किस में उल्लेख है? अब पंचायती राज व्यवस्था देखो, उससे बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं कि उसका उल्लेख किस में है, राज्य सूची में है। ये बार बार आता है ऐसे क्वेश्चन, इसको जरूर पढ़ के जाना। पंचायती राज के जो भी आर्टिकल हैं उनको सबको पढ़ लेना। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? देखो स्थानीय स्वशासन, पंचायत, इससे बहुत क्वेश्चन निकलते हैं, क्योंकि भारत जो है ना वैसे ही किसानों का देश है, पंचायतों का ग्रामीण देश है, तो इससे बहुत क्वेश्चन निकलते हैं। तो इसका राइट आंसर है डी, इसका राइट आंसर डी है, लोक व्यवस्था का अनुरक्षण। लोक व्यवस्था का अनुरक्षण इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद पंचायतों में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण प्रदान करता है? देखो फिर से वही क्वेश्चन हो, इसका राइट आंसर है दो सौ तैंतालीस का डी, ठीक है, दो सौ तैंतालीस डी इसका राइट आंसर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है सेवा के अधिकार, ठीक है, सेवा के अधिकार की अवधारणा कहाँ से प्रारंभ हुई? तो सेवा के अधिकार की अवधारणा कहाँ से प्रारंभ हुई, जल्दी से सोचिए। तो ये ग्रेट ब्रिटेन से शुरू हुई थी, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन से सेवा के अधिकार की अवधारणा प्रारंभ हुई थी। अगले क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन है देखो, उत्तराखंड राज्य के वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह के बजट निम्नलिखित मदों में से किससे अधिक धनराशि आवंटित की गई है? तो ये क्वेश्चन है उस समय के करेंट का। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों स्कूली शिक्षा। उस समय जो इसका राइट आंसर है स्कूली शिक्षा है। उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है, सबको पता है टिहरी परियोजना है। उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना टिहरी परियोजना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तराखंड का हरेला पर्व संबंधित है, किससे संबंधित है? तो ये पौधारोपण से संबंधित है। इस टाइप के क्वेश्चन भी बहुत दे देते हैं बीच में लोग, जिससे कि थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन ये सिंपल है, किससे हरेला संबंधित है तो वो पौधारोपण से है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो निम्नलिखित में से उत्तराखंड का कौन सा एयरपोर्ट सर्वाधिक संचालन में है? तो कौन सा हो सकता है इसमें? जॉली ग्रांट। जॉली ग्रांट ही जो एयरपोर्ट है देहरादून का, ये सबसे ज़्यादा संचालन में है। अगला क्वेश्चन है कि दो हज़ार पंद्रह में उत्तराखंड में निम्नलिखित तीर्थ स्थलों में से किस एक पर सर्वाधिक संख्या में पर्यटक दर्शनार्थ आए? तो इसमें कौन से आए, उस समय का करंट का है, तो ये डी ऑप्शन है इसका, बद्रीनाथ। अगले क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों यहाँ पर। और दोस्तों अगर आपको कोई टॉपिक में दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट में बताइए, उस टॉपिक में आपको पूरी स्टडी में कराऊंगा, चाहे किसी भी जी एस से संबंधित कोई भी टॉपिक हो, आप वो टॉपिक बताइए, ठीक है दोस्तों, उस पर हम बात करेंगे, उस पर पढ़ेंगे उस टॉपिक को। अगले क्वेश्चन में आते हैं दोस्तों कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? तो किस जिले की सबसे कम है? सीधे से रुद्रप्रयाग है, ठीक है, रुद्रप्रयाग की जो जनसंख्या है सबसे कम है। और जो ये चंपावत है ना, इसका एरिया सबसे कम है, क्षेत्रफल सबसे कम है, लेकिन जो राइट है यहाँ पे जनसंख्या में, जनसंख्या सबसे कम रुद्रप्रयाग की है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में चले हम दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित देशों में से कौन सा एक देश भारत के विदेशी व्यापार में सबसे बड़ा साझेदार है? यहाँ पे ध्यान देना को दोस्तों, इसका जो राइट आंसर था तब चीन था, लेकिन इस समय अभी हो गया है अमेरिका, अभी यू एस ए हो गया है। और ये बदलते रहता है दोस्तों, अभी करंट में फिर आगे को देखेंगे कि क्या होता है, लेकिन इस समय जो चल रहा है भारत का सबसे बड़ा जो साझेदार है विदेशी व्यापार का वो यू एस ए है, लेकिन उस समय तक चीन था। अभी अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना भारत में किस वर्ष प्रारंभ की गई? किस वर्ष किस वर्ष प्रारंभ की गई? उन्नीस सौ निन्यानबे और दो हज़ार में, ठीक है। तो उन्नीस सौ निन्यानबे दो हज़ार में राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना प्रारंभ की गई। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में न्यूनतम लिंग अनुपात है? न्यूनतम लिंग अनुपात कहाँ है दोस्तों और तब कहाँ था? तो ये था हरियाणा में, लेकिन अब हरियाणा की स्थिति बहुत अच्छी हो गई है। जो बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ जो मोदी जी ने चलाया वो उससे बहुत अच्छी स्थिति अभी हरियाणा की हो गई है। और अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की समस्याओं में से एक है। क्या है भारत में राष्ट्रीय? ये देखो इकोनॉमिक्स में चले गया, इकोनॉमिक्स आ रही है, कम आ रही है लेकिन आ रही है। तो ये राष्ट्रीय आय की गणना में की समस्याओं में से क्या है? तो गैर मौद्रीकृत उपयोग, जो गैर मौद्रीकृत उपयोग है ये राष्ट्रीय आय की गणना की समस्याओं में से एक है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, भारत में कृषि के लिए पुनर्वित्त प्रदान करने वाला सर्वोच्च बैंक है कौन है? नाबार्ड। नाबार्ड, ठीक है। शिवरामन समिति की सिफारिश पर यह बना था, उन्नीस सौ बयासी में बना था, बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को ये बना था, ठीक है। बारह जुलाई बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को ये बना था, उन्नीस सौ बयासी को। तो शिवरामन समिति की सिफारिश पे बना था, इसे अच्छे से पढ़ना, ये क्वेश्चन भी आता है। अगले क्वेश्चन की बात करें हम दोस्तों यहाँ पर, तो अगला है कि चौदहवें वित्त आयोग के अनुसार शुद्ध केंद्रीय कर राज्यों में राज्यों को आवंटित करने की मात्रा क्या थी, क्या उसने सिफारिश की थी? तो वो बयालीस परसेंट की करी थी दोस्तों, ठीक है, बयालीस परसेंट की करी थी। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आप ये ध्यान देना जो भी क्वेश्चन ये पूछ रहा है तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन ही नेक्स्ट एग्जाम में पूछेगा। अगर आपने ध्यान ना दिया हो तो जो अभी लोअर पीसीएस का एग्जाम था उसमें करीबन करीबन जो क्वेश्चन आए थे वो उसी से रिलेटेड आए थे। अगर वो पुरस्कार पूछ रहा है तो ये समझ लो इस बार भी पुरस्कार पूछेगा, चाहे वो हो सकता है डिफरेंट हो लेकिन पूछेगा। तो ये इस टाइप में जो इनका एक फॉर्मेट होता है ना, आपको उस फॉर्मेट में पढ़ना है। आपको एग्जामिनर का जो भी है ना दिमाग पढ़ना है कि वो क्या पेपर बना रहा है, बार बार जैसा वो बना रहा है आप उसी दिमाग में चलो। पढ़ाई तो बहुत सारी है लेकिन आपको स्मार्ट स्टडी करनी है, स्मार्ट स्टडी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों, भारत में कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफ डी आई इक्विटी प्रवाह को आकर्षित करता है? तो कौन सा जो क्षेत्र है वो सबसे ज़्यादा एफ डी आई को प्रभावित करता है दोस्तों? सेवा क्षेत्र, ठीक है, इसका सेवा क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? ये तो उस समय का जो करंट का क्वेश्चन है वो है, उस समय उर्जित पटेल थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक निम्नलिखित में से किसका संयुक्त सूचकांक है? तो ये किसका संयुक्त सूचकांक है? जीवन प्रत्याशा, जो एस डी आई होता है ना, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, वो जीवन प्रत्याशा, शैक्षणिक उपलब्धि एवं प्रति व्यक्ति आय इसका सूचकांक है। भारत में सीमांत जोत का आकार है, सीमांत जोत पूछी है भारत में, तो ये क्या है दोस्तों? ये ज़्यादा नहीं है, एक हेक्टेयर से भी कम है, एक हेक्टेयर से कम भारत में सीमांत जोत है। अगला क्वेश्चन आता है, ब्रिक्स संघ किस वर्ष ब्रिक्स हो गया? ठीक है, किस वर्ष ये ब्रिक्स हो गया? अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले ये बात करी थी कि ये किस वर्ष हुआ, जब साउथ अफ्रीका मिला तो ये दो हज़ार दस में हो गया। और पहली मीटिंग इनकी कहाँ हुई थी? ये येकेतेरिनबर्ग में हुई थी, ये येकेतेरिनबर्ग में हुई थी रसिया में, और तब वो हुई थी दो हज़ार नौ में दोस्तों, दो हज़ार नौ में हुई थी सबसे पहले येकेतेरिनबर्ग रसिया में, और उसके बाद दो हज़ार दस में ये ब्रिक से ब्रिक्स बन गया। तो अगला क्वेश्चन आता है कि वाणिज्यिक सेवाओं के निर्यात में भारत का विश्व में वर्ष दो हज़ार चौदह में क्या स्थान था? तो ये तो दोस्तों करंट का हो गया, लेकिन एक चीज़ आप यही ध्यान देना कि जो चीज़ इसने तब पूछी है करंट की, उस हिसाब का आज भी पढ़ना, जो जो पॉइंट्स पूछे हैं तो वो पढ़ के जरूर जाना। तो इसका बी है आठवां इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, ओपेक के बारे में पूछा। देखो ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशनों पे भी जा रहा है, उनके बारे में पूछ रहा है। तो ओपेक जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम है एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ का, निम्नलिखित में से किस पर विशेष बल है? तो यहाँ पर ये पूछा है, तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो है सी, पेट्रोलियम का उत्पादन और पेट्रोलियम की कीमतों पर नियंत्रण। ये भी इनका एक विशेष बल इस पर देते हैं कि ये नियंत्रण रखते हैं, इनका संघ है। कब बना था ओपेक? उन्नीस सौ साठ में बना था ओपेक। और इसका मुख्यालय कहाँ है? वियना में इसका मुख्यालय है, वियना में, ठीक है, वियना में इसका। वियना कहाँ है? ऑस्ट्रिया की कैपिटल है। ऑस्ट्रिया कहाँ है? ऑस्ट्रिया है आपका यूरोप में, यूरोप में ऑस्ट्रिया है और ऑस्ट्रिया की कैपिटल है वियना, और वियना है भैया ओपेक का जो हेडक्वार्टर है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, वैश्वीकरण में सम्मिलित नहीं है। तो वैश्वीकरण में क्या सम्मिलित नहीं है? सार्वजनिक क्षेत्र की इक्विटी का विनिवेश, ठीक है, एक सार्वजनिक क्षेत्र की इक्विटी का विनिवेश ये वैश्वीकरण में सम्मिलित नहीं है। और अगर विनिवेश की बात आती है तो भारत में सबसे पहले विनिवेश कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ इक्यानबे में। और ये कब था? नई जो आर्थिक नीति थी उन्नीस सौ इक्यानबे की, वहाँ से शुरू हुआ और पहला विनिवेश आयोग बना उन्नीस सौ छियानबे में, ठीक है। और जी बी रामकृष्णन इसके अध्यक्ष थे, ठीक है, जी बी रामकृष्णन, तो ये इसके अध्यक्ष थे। यहाँ पे राइटिंग सही नहीं हो पा रही है दोस्तों, बाकी आप सुन लेना, कोई कंफ्यूजन हो मुझे कमेंट में बताइएगा। आगे हम देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। तो विश्व बैंक के कितने सदस्य देश हैं? अगला क्वेश्चन ये है कि विश्व बैंक के कितने सदस्य देश हैं? तो एक सौ नवासी, ठीक है। और निम्न अगला क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से कौन एक वैश्विक स्पर्धात्मक सूचकांक रिपोर्ट प्रकाशित करता है? कौन करता है जो वैश्विक स्पर्धात्मक रिपोर्ट कौन जारी करता है दोस्तों? वो करता है वर्ल्ड आर्थिक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है, विश्व आर्थिक फोरम या वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कहते हैं। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना नाइनटीन सेवेंटी वन में हुई थी, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों।
तो अगला क्वेश्चन है कि सार्क सदस्य देशों को प्रशिक्षण देने हेतु भारतीय अनाज भंडारण प्रबंध एवं अनुसंधान संस्थान स्थित है। ये उस समय के करंट का क्वेश्चन है दोस्तों, ये हापुड़ में था, हापुड़, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आता है prevention of money laundering act Bharat में कब से प्रभावी हुआ? तो prevention of money laundering act Bharat में कब से प्रभावी हुआ? दो हज़ार पाँच से, ठीक है, दो हज़ार पाँच से। आप समझ रहे होगे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं और खुद भी अपना आप देख रहे होगे कि आप इसमें से कितना सॉल्व कर पा रहे हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पचासी, तो इसमें है कि ट्रिम्स का पूरा नाम क्या है। तो ये ऐसी भी फुल फॉर्म भी पूछ लेता है बीच बीच में, तो ऐसी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है। तो ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स, ठीक है, ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स, ये इसका फुल फॉर्म है ट्रिम्स का। जीन है, जीन के बारे में पूछा है कि जीन क्या है दोस्तों, जल्दी से सोचो इसका राइट आंसर क्या है। तो इसका राइट आंसर है डी एन ए का एक भाग है जीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक रोग है जिससे प्रभावित होता है। क्या प्रभावित होता है थैलेमी थैलेसीमिया से? रक्त प्रभावित होता है, तो ये रक्त का रोग है दोस्तों। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक रोग है जिससे प्रभावित रक्त होता है हमारा। अगला क्वेश्चन में आते हैं दोस्तों अठासी में। तो अठासी का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग किया और कब? तो दोस्तों जो मैंने आगे आपको बताया था कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो नए नए निकाल के आते हैं एग्जाम में और वहाँ से वो फेमस हो जाते हैं, तो ये भी उस वक्त नया निकला था, ठीक है, जो अठासी का है। तो नैनो टेक्नोलॉजी किसने दिया था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है नोरियो टानीगुची नाइनटीन सेवेंटी फोर में, ठीक है, नोरियो टानीगुची ने नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसका राइट आंसर है, नैनो टेक्नोलॉजी शब्द दिया था इन्होंने। अगला क्वेश्चन है उत्तराखंड पशुधन विकास बोर्ड, उत्तराखंड पशुधन विकास बोर्ड का प्रशिक्षण केंद्र स्थित है, कहाँ स्थित है दोस्तों? जल्दी से सोचो, ये है देहरादून में, ठीक है, देहरादून इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न समुच्चय में से कौन सी गैसें ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है C option, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, जलवाष्प। बड़ी खतरनाक गैसें हैं सबकी सब, एक से एक है, सारे जैसे विलेन होते हैं वैसी गैसें हैं। तो अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन में। तो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निकल कैडमियम बैटरी का प्रयोग होता है। यहाँ पे पूछा है निकल कैडमियम बैटरी का प्रयोग होता है, तो ये सभी में होता है उपयोग, सभी कैलकुलेटर, ट्रांजिस्टर, कार्डलेस इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, तो ये सब में होता है। अगला क्वेश्चन आता है, ये देखो साइंस में जा रहा है, साइंस में भी ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है थोड़े डीप के, आपको हो सकता है कि ये लूसेंट में ना मिलें। कौन सा कथन नाभिकीय विखंडन से संबंधित नहीं है? ये कुछ क्वेश्चन तो दोस्तों ऐसे होते हैं जो थोड़ा मेरिट गिराने के लिए होते हैं, तो ये होते ही हैं। अगला क्वेश्चन जो नाभिकीय विखंडन से संबंधित नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो बी है, तारों में ऊर्जा उत्पन्न करना। अब ये साइंस के क्वेश्चन आने लग गए हैं, तो ये था नाभिकीय विखंडन से संबंधित नहीं है, तारों में ऊर्जा उत्पन्न करना।
अगला क्वेश्चन आता है, सेल्यूलोज और स्टार्च दोनों में होते हैं, क्या होते हैं? जल्दी से इसका आंसर सोचो। तो इसमें सेलुलोज और स्टार्च दोनों में क्या होते हैं? ए इसका राइट आंसर है। ठीक है दोस्तों, ए इसका राइट आंसर है ग्लूकोज, प्लस माइनस ग्लूकोज। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, निम्न में से कौन सी यांत्रिक तरंग है? तो यांत्रिक तरंग कौन सी है इसमें? ध्वनि तरंग। और ध्वनि तरंग आपको पता है अनुदैर्ध्य तरंग भी ध्वनि तरंग है। अगले क्वेश्चन में आते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन हमारा जो निकल के आता है वो है ताप बढ़ने के साथ द्रव की सयानता क्या होगी? अगर ताप बढ़ेगा तो द्रव की सयानता क्या होगी दोस्तों, सोचो जल्दी से। तो अगर ताप बढ़ेगा तो जल की जो सयानता है या द्रव की सयानता वो क्या होगी? द्रव की सयानता घटेगी। ठीक है, द्रव की सयानता जितना ताप बढ़ाओगे उतनी घटती जाएगी। अगला क्वेश्चन है, एक नैनोमीटर बराबर है, एक नैनोमीटर किसके बराबर है दोस्तों, जल्दी से बताओ। तो ये टेन की पावर माइनस नाइन मीटर के बराबर है। ठीक है, एक नैनोमीटर बराबर टेन की पावर माइनस नाइन मीटर। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, एक भूस्थिर उपग्रह का परिभ्रमण काल होता है। एक जो भूस्थिर उपग्रह होता है ना, उसका परिभ्रमण काल कितना होता है? चौबीस घंटे होता है। ठीक है, चौबीस घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, वो भी साइंस है, टेफ्लॉन सामान्य नाम है, किसका सामान्य नाम है? तो पॉलीटेट्राफ्लूरोएथिलीन का। ठीक है, लूसेंट में आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा, ये जो उसका साइंस का पार्ट है उसमें आपको आसानी से इसका जो फुल फॉर्म है और ये लिखा हुआ है उसमें। तो ये टेफ्लॉन का सामान्य नाम पॉलीटेट्राफ्लूरोएथिलीन है। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा तांबे के मिश्र धातुओं का है? तो कौन सा जोड़ा है, जल्दी से सोचो। सी है ऑप्शन, पीतल और कांसा। पीतल और कांसा जो है ये जोड़ा है, ये तांबे के मिश्र धातुओं का है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड। तो एक अर्धचालक, एक जो अर्धचालक है में विद्युत चालन होता है, तो इसका कौन सा आंसर है? सी, इलेक्ट्रॉन्स एवं होल्स दोनों के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर देखो दोस्तों, हमने ये सारे क्वेश्चन देखे, तो इससे आपको ये समझ में आ गया कि एक आइडिया मिल गया कि ये कैसा पेपर आता है पीसीएस का। पीसीएस कोई भूत नहीं है, कोई हवा नहीं है, बस क्या है आपको स्टडी करनी है, और अगर आप पिछले दो तीन साल से अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं तो आप आसानी से क्लियर कर लोगे। क्योंकि देखो अभी मैं मेन्स की बात इतनी नहीं कर रहा हूँ, वैसे आपको जो तैयारी करनी है वो मेन्स के लिए ही करनी है, क्योंकि प्री तो देखो जो अच्छे हैं पढ़ने वाले वो तो निकाल ही लेंगे, लेकिन आपको जो तैयारी करनी होती है वो हमेशा मेंस के लेवल पे करनी होती है। लेकिन अभी क्या है कि वन वर्ड वाले क्वेश्चन आएंगे, सीधे सीधे जिनका आंसर है वो आएंगे, तो आपको प्री है सबसे पहले प्री निकल जाए फिर तो मेंस भी देख लेंगे। तो आपको इस हिसाब से चलना है, जैसे क्वेश्चन आ रहे हैं आप इसी जो भी इसका फॉर्मेट है ये फॉर्मेट देख के चलो।
अभी मैं यहाँ पर दोस्तों हंड्रेड क्वेश्चन करा रहा हूँ। अगर आपको जो फिफ्टी क्वेश्चन बचे हैं अगर आपको वो भी कराने हैं तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं आगे के क्वेश्चन भी बताऊंगा। बाकी जो है पेपर ऐसा ही आता है। और जो भी नए साथी होंगे वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आगे के फिफ्टी क्वेश्चन आपको बताने हों तो उसके आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं बिल्कुल आगे के क्वेश्चन भी कराऊँगा। और अगर कोई टॉपिक में आपको कन्फ्यूजन हो तो टॉपिक मुझे कमेंट में बताइए, उसको हम आगे स्टडी करेंगे उसकी। ठीक है दोस्तों, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Thank you.